टाइट सप्लाई के चलते सोया तेल में तेजी का माहौल बनता दिखाई दे रहा है। मांग भले ही सुस्त है, लेकिन आयाती तेल के शिपमेंट में देरी से बंदरगाहों का स्टॉक घटने लगा है। कांडला मुंद्रा पोर्ट पर सोया तेल का स्टॉक लगभग एक लाख टन बताया गया है, जो नवंबर 2023 से आधे से भी कम है। कांडला सोया तेल 915 पर कारोबार करता दिखाई दिया है। जानकारों का कहना है कि ये ऊपर में 980 तक जा सकता है, यानी यहाँ से आगे तेजी जारी रहने की संभावनाएँ हैं। जैसे ही मार्च के मध्य में सोया तेल की कमी की भरपाई होगी, कीमतें फिर से ऊपरी स्तरों से नीचे गिरना शुरू हो सकती हैं। मिले जुले फंडामेंटल होने के कारण केएलसी में अभी बाजार किस ओर जाएगा, ये कहना मुश्किल है। एक से 25 फरवरी के बीच मलेशिया पाम तेल का निर्यात 10 से 14 फीसदी कमजोर रहा है। वहीं पाम तेल के उत्पादन में सुधार हुआ है। जानकारों का कहना है कि स्थानीय बाजार फिलहाल अंतर्राष्ट्रीय बाजारों के अनुसार ट्रेड नहीं कर रहे हैं। दरअसल तंग सप्लाई की रिपोर्ट पर तेजी बनी हुई है। वहीं इंदौर में सोयाबीन तेल दस रुपये बढ़कर 930 से 935 पर कारोबार करता दिखाई दिया तो पाम तेल 930 रुपये प्रति 10 किलो पर पहुँच गया। मलेशिया में कम स्टॉक और भारत के घटते आयात के कारण फिलहाल पाम तेल में मजबूती बनी रहने की संभावनाएँ हैं। Bureau report, market times TV.